Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं खुशबू, आपकी वीलॉग पार्टनर, और इस बार हम जा रहे हैं Phuket. तो हमने पहले से कुछ भी प्लान नहीं किया था। वी वांटेड कि पहले हम Bangkok ही जाएंगे, बस वहीं पे एक्सप्लोर करेंगे। बट हमारा प्लान चेंज हुआ, दो तीन दिन बाद ही हमने डिसाइड किया कि चलो Phuket घूम के आते हैं, फीफी आइलैंड घूम के आते हैं। तो हम निकल दिए। Phuket पहुंचते ही सबसे बड़ा मेजर इशू जो हमें फील हुआ वो था communication. We had to use a translator to communicate with the locals for anything specific. मतलब सबसे ज़्यादा दिक्कत तो टैक्सीज़ के साथ हुई कि आपको उनके साथ भी, मतलब इट्स वेरी इंपॉर्टेंट यार, इतनी अच्छी लोकेशन है, इतनी बड़ी बूमिंग टूरिस्ट लोकेशन है और वहाँ पे कम्युनिकेशन का इतना ज़्यादा इशू है। मतलब हमें था कि एटलीस्ट थोड़ा बहुत इंग्लिश में हम लोग बात कर सकें, बट उनको इंग्लिश भी नहीं आती थी। बहुत ही कम लोग थे जिन्हें आती थी, वरना वहाँ पे सबको थाई ही आती थी या जो भी उनकी लैंग्वेज थी, आई थिंक थाई ही थी। तो अपनी जर्नी हमने वन एंड हाफ आवर की, वन आवर की कंप्लीट करी अपने होटल तक। तो हमने टैक्सी कर ली थी airport से ही सेवन हंड्रेड टू एट हंड्रेड बात में। वहाँ पे दो एप्लीकेशंस चलती हैं, वही ग्रैब चलती है आपकी और इनड्राइव चलती है। इनड्राइव Phuket में सस्ती है एज़ कंपेयर टू ग्रैब। तो आप अगर Phuket जाओ तो इनड्राइव यूज़ करना फॉर योर Travel नीड्स। बाकी बेस्ट ऑप्शन हम मैं आपको बताऊंगी आगे व्लॉग में, जो हमने भी अपनाया था और विच वाज अमेजिंग। इतने ही बताते बताते बहुत बढ़िया सा सनसेट व्यू आने वाला है, तो स्क्रीनशॉट ले लेना वॉलपेपर के लिए। It's amazing beautiful sunset by the sea. मतलब Phuket में एंटर किया और इतना बढ़िया व्यू मिला, और देख लो आप सब, बस सो ब्यूटीफुल एंड सीरीन। तो हम लोग रास्ते में पूरे टाइम अपना होटल सर्च करते हुए जा रहे थे, बिकॉज होटल हमने पहले से बुक नहीं किया था। तो we book the honeymoon deluxe room in our hotel AndaMantra, जिसकी मैं वीडियो अलग से बनाऊंगी, so you won't get a room tour here. हमने दो तीन घंटे आप आराम से रेस्ट किया and then we went to Patong beach. Patong beach में ही हमारा स्टे था। तो वहाँ पे ना तीन चार प्लेसेस हैपनिंग प्लेसेस हैं जहाँ पे आप जा सकते हो। उससे पहले ये चीज़ देख लो, फिर बताऊंगी। तो दिस इज़ अ पैनकेक रोटी, बहुत ही यम, और फोर्टी बात या फिफ्टी बात की थी and it was very very yum. मैंने पहले दिन भी खाई थी, दूसरे दिन भी खाई थी, with different flavours of course. So this was this and this was the Patong beach की मार्केट का सारा area. It was very happening. रात को ही आई थिंक दस ग्यारह बजे की बात है। This is the Amritsar restaurant guys, बहुत amazing food. It's a little expensive but Indian food is बहुत ही बढ़िया। तो नेक्स्ट डे हम लोग उठे, रेडी हुए, we had a breakfast, complimentary breakfast था हमारा होटल में। रेडी हुए और ये थी वो ट्रिक, हमने स्कूटी रेंट कर ली वहाँ से। हमारे होटल में ही नीचे बैठे हुए थे लोग जिनसे हमने पूछा, एंड दे टोल्ड अस कि three hundred baht per day they will give us the scooty for the rent for the whole day. But the problem is कि वहाँ पे ना चेकिंग होती है, जो हमारे साथ दोनों दिन सीन हुआ। लाइक वी <laughs> waited for almost an hour at the beach itself. थी पुलिस खड़ी थी दूसरी साइड और हमें डर लग रहा था वो हमें पकड़ ना ले। अगर वो पकड़ लेते तो हज़ार बात का हमारे पास फ़ाइन था। बट लकीली हमें पकड़ा नहीं। They they were stopping people. I think that was that was for the protection of the tourist itself, क्योंकि रात को लेट हो जाता है तो ऐसे ही हो जाता है कि you never know what happens. So I think that is for that, but be careful if you rent the bike. So this is the first location that we are going to, which was Tiger Kingdom. I actually didn't understand uh, the concept of this very much. Uh, यहाँ पे 400-500 बात देके आप टाइगर्स के साथ फ़ोटोज़ क्लिक करा सकते हो, जो कि बहुत फेमस स्पॉट है। आप देखते होंगे बहुत सारे टूरिस्ट टाइगर्स के साथ फ़ोटोज़ क्लिक कराते हैं, बट हमने नहीं कराई थी। हमने बस इतना रिकॉर्ड किया, अपनी फ़ोटो खींची और वापस। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट लोकेशन पे गए, Hanuman world, which was beautiful and amazing for an adventure spot. We had a lot of fun there. बहुत सारी एक्टिविटीज़ we did. हमने पूरा पैकेज ले लिया था, so they have multiple packages which you can choose. तभी भी आप बुक कर सकते हो, but I will suggest you to book it through Klook app, K L double O K. Klook app is an amazing, वहाँ पे आपको डिस्काउंट्स भी मिल जाते हैं। And if you book prior to the day that you are going, तो वो बहुत बहुत आपको और सस्ता पड़ जाता है। तो this is the sky walk which was a part of the adventure. Beautiful views, amazing. हमारे पास ड्रोन नहीं था तो मैं आपको एकदम 360 डिग्री या अपर व्यू तो नहीं दिखा सकती हूँ। This is the only and the best thing I can do for you guys. So after the sky walk we had a small photo shoot यहाँ पे छोटा सा। Then we had our other activities which was slithering, rope वाली जितनी भी सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, बहुत मज़ा आया। हमारे में I think ten three four major slopes का था, रोप्स का था एंड बाकी सब नहीं था। अच्छा, कॉम्प्लीमेंट्री ब्रेकफास्ट भी था यार पैकेज में, अमेजिंग, मज़ा आ गया। उसके बाद we went to see the sunset. So हम लोग काता करोन बीचेस हैं वहाँ पे, Kata beach and Karon beach. I don't know if I am pronouncing the words correctly, but it is I think how they are pronounced. तो हम लोग काता बीच पहुँचे for the sunset views. Views were very nice and the market was very good. So uh, what happens is Kata, Karon and Patong Beach, these are the three beaches where you will find majority of the tourist, specifically foreigners uh, जो वहाँ पे आते हैं. And the area is too is very nice. Like you will find a lot of resorts and hotels on the sides and which are quite reasonable, like not so expensive. हम लोगों ने बहुत एंड में बुक किया था इसलिए हमें थोड़ा एक्सपेंसिव पड़ा था. Otherwise they are quite reasonable and they have the premium uh, kind of the stay that they will pro- provide. But इससे एक ड्रॉबैक है कि Phuket में जो मेन tourist locations हो जाती है ना, जैसे Wat Chalong है और भी बहुत सारी हैं, वो आप विज़िट करने में आपको एक एक घंटा दूर जाना पड़ेगा। तो आपकी चॉइस है, आप उन बुद्धा, big Buddha या इस लोकेशन पे जाना चाहते हो या फिर बाकी सब एक्सप्लोर करना चाहते हो। If you are visiting it for a multiple days तो आप कर सकते हो, अदरवाइज़ देख लेना जैसे भी आपको चूज़ करना हो। So this was on our way back, Dino Park. ये डायनासोर्स जुरासिक पार्क की थीम पे बनाया हुआ था। We thought this is something that we can explore, but हमने पता चला this is a restaurant, तो वहाँ कुछ एक्सप्लोर करने लायक था नहीं। It was expensive guys, but ठीक है, it depends on you if you want to sit there have a मतलब चिल। तो उसके बाद our day ended and the next day our was our Phi Phi tour. तो हमने वो अपने ही होटल में अपने रिसेप्शन के थ्रू बुक करा दिया था। जिस भी आप होटल में रुकोगे ना, they will provide you कराबी का, Phuket फीफी आइलैंड का एंड जेम्स बॉन्ड आइलैंड और जितने भी वहाँ पे नियर बाय टूर्स हैं सब वो अला आपको पैकेजेस देते हैं। थोड़ा बहुत बार्गेन करना कर लेंगे वो लोग, and they provide you a good company with the good company, सारी चीज़ अच्छी देते हैं जिसमें सब कुछ इंक्लूडेड होता है। So we came back from the Phi Phi island और हम दिन अपना एंड नहीं करना चाहते थे because it was our last day at Phuket. So we went to the beach, बैठे हम लोग दो तीन बजे तक। फिर वही बात हुई, पुलिस खड़ी थी बाहर, आधा घंटा वेट किया, but then we just head back to our hotel. So this was it for Phuket. थोड़ी सी और टूरिस्ट लोकेशंस जो आप घूम सकते हो, it is just as I said, Big Buddha is a very like Instagrammable place that you will find there. Wat Chalong is one place. और आप गूगल करोगे ना top ten places to visit in Phuket, तो वो टूरिस्ट ही आपको लोकेशन सारी मिल जाएंगी। बट अगर आप एक चिल वाइब से जा रहे हो ना, तो अपना होटल और बीच जो भी लो वो बीच साइड पे लेना, not in the main city. वहाँ पे वाइब ही अलग है और it is a very beautiful location to explore with your friends specially and with your partner as well. So roads बहुत amazing है, ट्वेंटी फोर सेवन हर जगह पे मिल जाएगा आपको, सेवन इलेवन जो होता है। तो नेक्स्ट डे हम लोग निकले, this was in the morning, बहुत अच्छा मूड था। We had a breakfast और उसके बाद रेडी हुए और उसके बाद हमारे साथ हुआ एक पोपट।
भाई बड़ी चोट हो गई, हम लोग निकल गए हैं होटल से, बट अभी मैं नीचे जब कैब के लिए वेट कर रही थी तो किसी ने बैग उठा लिया हमारा चेक इन का, and now they are also going to the airport.
สองร้อย เมตร เลี้ยว ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์ สอง เก้า
So let's see कि हमें वहाँ पे बैगेज मिलता है या नहीं। हमें आधा घंटा लगा ड्राइवर का नंबर वगैरह निकलवाने में। Reception was very helpful. So देखते हैं।
हाँ जी, तो हुआ ये कि मैं नीचे वेट कर रही थी, रोहित गया था स्कूटी वापस करने के लिए। इतनी बुरी किस्मत कि स्कूटी वापस करने के लिए जो पेपर देना था वो उसके वॉलेट में था और उसका वॉलेट मेरे पास था, तो वो स्कूटी भी वापस नहीं कर पाया। और इतने में ही मेरा एक जो मेन लगेज बैग था वो गायब हो गया। हुआ ये कि एक, अ, टूरिस्ट का बैग समझ के कैब वाला हमारा बैग उठा के ले गया और मैंने पाँच मिनट बाद रियलाइज़ करा। हम होटल पहुँचे, मैंने उन्हें बोला कि यार ऐसे ऐसे हो गया है। ऊपर रिसेप्शन पे कम्युनिकेशन की इतनी दिक्कत थी कि उन्हें समझाना पड़ा, बहुत मुश्किल से समझाया। फिर उन्होंने सी सी टी वीज़ चेक किए, तब पता चला कि ऐसे ऐसे हुआ है। Then they communicated find out the driver, और वो लकीली ड्राइवर airport ही जा रहा था, तो हमें फाइनली अपना बैग मिल गया। बट अगर हमें बैग नहीं मिलता तो we were planning to leave it, क्योंकि हम लोग ने इतनी एज पे अपनी फ़्लाइट बुक करी थी। We booked it for around four thirty की फ़्लाइट थी, डेढ़ घंटे की फ़्लाइट थी हमारी, और एट थर्टी हमारी अगेन Bangkok से इंडिया की फ़्लाइट थी। क्योंकि हमारा प्लान नहीं था इसलिए हमें Phuket से डायरेक्ट इंडिया की हमने बुक ही नहीं की थी। Phuket से हम पहले Bangkok आए, फिर हमें Bangkok से इंडिया आना था। तो अगर हमने अपना बैग लाइक हमें दस पंद्रह मिनट और हो जाते, एक इसी चक्कर में एक तो हम लेट निकले थे सुबह, और इसी चक्कर में और हमें दो ही बज गए थे, मतलब दो बजे हम लोग पहुँचे थे, अ, तीन बजे हम लोग पहुँचे थे airport, जबकि हमारी साढ़े चार की फ़्लाइट थी। बहुत हमें बड़ी मुश्किल से बोर्डिंग पास वगैरह वैसे ईजिली मिल गया था, इतना बड़ा airport है नहीं, डोमेस्टिक के लिए ज़्यादा चेकिंग भी नहीं है। और हमें बैगेज वगैरह क्लेम करना था वहाँ पे, क्योंकि जो फ़्लाइट हमने थाई एयरवेज़ बुक करी थी तो वो उसमें आई थिंक बैगेज नहीं मिलता है। तो मल्टीपल एयरलाइंस हैं जिसमें बैगेजेस मिलते हैं और नहीं मिलते हैं, तो ये ज़रूर चेक कर लेना यार अगर ऐसे Travel कर रहे हो तो। तो हमने बैगेज एक्स्ट्रा में लिया था because it was cheaper rather than booking it online और या कोई और फ़्लाइट बुक करने में। तो ये चीज़ हुई थी। अच्छा, इसके बाद आपने फ़्लाइट्स जहाँ पे बुक करनी है, मैंने पह-, अपने Bangkok वाले वीलॉग में भी बताया आपको कि you can book it from Flipkart, वहाँ से थोड़ा चीप पड़ता है। और इसके अलावा आपको होटल्स वगैरह फाइव टू टेन थाउजेंड की रेंज में पर डे बहुत amazing होटल्स मिल जाएंगे Phuket में, beach side with private pool भी मिल सकता है, बट इट डिपेंड्स कि आप कितने टाइम पहले उन्हें बुक कर रहे हो। We booked on the day of the stay, so हमें महंगा पड़ा तो, बट लकीली हम लोगों का बैग भी मिल गया and we reached Bangkok on time. वहाँ पे हमने थोड़ा सा टाइम स्पेंड किया अपना ड्यूटी फ्री पे, we bought some things for our friends and family and then we took our flight back to India. तो ये ट्रेजेडी एक ऐसी थी जो जिसने एक फ़न पार्ट भी ऐड करा, बट इसने इतनी ऐसी तैसी कर दी थी ना, मतलब आई वाज लाइक इतना ज़्यादा मैं पैनिक कर रही थी और रोहित इतना काम था पता नहीं कैसे। But as we say all's well that ends well. So this was it for this vlog. Let's meet you in the next one. Bye bye.